क्वीक आयस कंपोज यूर ड्रीम ज़्यादा आते हैं तो इसको थोड़ा देखना बहुत जरूरी है इसको अच्छे सी देखेगा और कोशन बहुत ही महत्पून कोशन है वीडियो को अन तक देखेगा कहीं कोई डाउट होता है कमन करके पूछेगा उसका जबाब आपको दिया जाएगा और इसका जो है जो आ कनोज एक इत्र सहर है कारण क्या कह रहा है कनोज सहर के सभी निवासियों के यहां इत्र का उद्दोग होता है ठीक है कुशन पुछा गया तो इसका जो एंसर है वो हो जाएगा ए सही है लेकिन आर गलत है ऐसा क्यों क्यों कि सभी निवासियों कह नहीं होता है कुछ लोगो में ज़्यादा पूछी जाते हैं दूसरा कुशन है निम्रेखित युगों में से कौन सा सही सुमेलित नहीं है ये पूछा जा रहा है तो पहला है नोड़ा साफ्ट्वेर और सुचना पुर्दो की बिल्कुल सही है सीतापूर में प्लाइबूर उद्दोग बिल्कुल सही है गोरपूर में खेल कूट के समान बाने का उद्दोग ये गलत हो जाएगा क्योंकि वहाँ पर 13 कोटा के लिए परसिद है गोरपूर तो इसका जो एंसर है वो हो जाएगा सी और वरार सी रेस में उद्दोग के लिए परसिद दी है तो इसका जो एंसर हो जाएगा सी तो इस उत्तर प्रदेश में 76 दर कितनी है तो इसका एंसर हो जाएगा सी 67.68% साच चरता कहाँ पर है तो यूपी उत्तर प्रदेश में है ये बहुती महात्पूर्ण कोशन है इसको अच्छे स्याद रखना जोर जनगर्णा से जोलो हुए कोशन यूपी में ज्यादा पूछे जाते हैं नेक्स रहे आपका भारत के समस्त राज्यों में छेत्र फल अनुसार उत्तर प्रदेश का अस्थान क्या है तो छेत्र फल में अगर देखा जाए तो छेत्र फल में उत्तर प्रदेश का अस्थान है राजस्थान मध्य प्रदेश और महराष्ट के बाद जो है उत्तर प गलत हो जाएगा. इसका जो आंसर होगा वो रहेगा महाराष्ट. तो इसलिए आपका गलत हो जाएगा B, बाकी सब सही है, तीसरा अफसरंग है, इलहाबाद उत्तर प्रदेश का सवधी जनसंख्या और जिला है, बिलकुल सही है, और कवाल नगर 10 लाग जनसंख्या सेधिक और नगरों की सेड़ी में आते हैं, ये भी बिलकुल सही है, तो या उसका नाम है तालीम, तो तालीम ही हो जना किसके लिए है, तो पहला है दूर दरसन द्वारा ग्रामिर छेत्रों में सिच्छा परदान करने हैं, तो बिलकुल सही, दुसरा है आपका जो है बिस विद्यालियों और डिग्री कालेजों के विद्यार्थियों को कम्प्यूटर प्रिख्चा परदान करना यह नहीं होगा, जुरने होए अभ्यारतों खेल में परसिच्छा देने के लिए भी नहीं होगा, और प्रारमिक अस्तरे सभी छात्रों को उर्दु भासा में से परचित कराने है तो इसका एंसर एक और चार होगा तो इसका एंसर होगा A तो उत्तर प्रदेश की योजनाओं से जुरू हुए कोशन भी बहुत जादा पूछे जाते ही नेक्शन आपका जनगर्णा से कोशन बहुत जादा आये हुए है यह बात याद रखना आप लोग जनगर्णा को बहुत अच्छी से देखना है यहां के लिंगन पाथ 898 है यह कोशन कई बारी जामे आया हुआ है इसको अच्छे सी याद करें नाई डाटा को नेक्शन आपका जनगर्णा 2001 के उसर उत्तर प्रदेश में 76 दर कितनी है 76 दर कितनी थी यह पूछा जाए तो इस पहला जो आपसन देख कूशन पुछा गया है मैं डाटा नहीं दिया गया है कूशन पुछा गया है भारत की उसर साच्छता से दर से अधिक है पहला आपसन है राजस्थान से अधिक है उरीसा से अधिक है या बिहार से कम है ये कुशन पूछा गया है तो इसका एंसर हो जाएगा उरीज़ा से कम है तो उरीज़ा से कम है उत्तर प्रदेश की साचरता ये बहुती महात्पूर्ण है ये आपको याद रखना पड़ेगा ऐसे कुशन रिज्या में पूछे गए है नेश्ट आपका निम्रिकित में से कौ उसका अद्रदा को जिला भी बोलते है तो उत्तर प्रदेश का सब जन्संक्या वाल गर देखा जाए कोसा जिला है तो आपका इलाहबाद अर्थात परियाग राज सबस्यादा परियाग राज में जन्संक्या है ये आपको यादर रखना Um ग्यारा की जंगर्ना के नुसार में नेश्टापका निमने कथरों पर विचार कीजिए पहला है उत्तर पदेश में साच्छतर दर इस्थिर तरीके से बढ़ती रही है यह आपका कथर कहा गया है कारण कहा जारा है कि जो है जो यह है आपका क्या कहते है महिलाओं में साच्छता दर की ब्रद्धी पुरसों में ब्रद्धी दर के अनुरूप सम गती नहीं रही है तो इसका जो एंसर हो वो क्या हो जाएगा इसका एंसर हो जाएगा B मतलब कथन A और R दोनों सही है लेकिन उसकी सही ब्याक्या नहीं हो रही है लेकिन दोनों स्टेट्मेंट सही है लेकिन दोनों अलग-अलग स्टेट्मेंट है दोनों एक साथ दूसरी की ब्याक्या नहीं कर रहे है तो इसको आपको ऐसे याद अखना है फिक है इसके बाद अगर हम बात करें अनेशफ कुशन जनगरणा से ही है जनगरणा से कुशन बहुत ज़्यादा है ठीक है तो लिखा है यापे जनगरणा जो है एक पर आधारी उत्तर परने इसके संबन्दम में में अन्युकत कतनों पर कौन सा कथन सही नहीं है तो पहला क्या है पहला है आपका ग्रामिल जसंख्या, राजकी कुल जसंख्या का 79.21% है यह बिल्कुल सही है पुरु साच्छाता दर 68.8% है तो यह भी सही है जो है दूसरा है आपका जन घनधीव के साद भारत में इसका जो करम है वो हारवाँ है यह गलत हो जाएगा और नियुद्टम जन संक्या का वला जिला महभा है बिलकुल सहीरत इसका एंस हो जाएगा आपका सी हो जाएगा इस नवे उत्तर प्रदेश के निम्रकित हो सबसे अधीक है इसका मतलब यह हुआ कि उत्तर प्रदेश का सबसे बड़ा तो जीसे मह लेगेर उत्तर प्रदेश का इज हमायब बनाते हैं तो यह उत्तर प्रदेश का मायब है थीक है तो इसमें सबसे पूर्ब में कौन है बलिया है तो यह नशीयार में सामिल है तो इसका एंसर हो जाएगा आपका A. नेश्ट है आपका उनलेखी में से उत्तर प्रदेसा कौन सा जन्पद नेपाल के साथ सीमा साजहा नहीं करता है ये कुशन पुछा गया है तो या रखना सीमाओं से जुरू हुए कुशन भी जामें पूछे जाती है तो या रखना जो इसका जो एंसर है वो हो जाएगा कुशी नगर कुशी नगर की सीमा जो है ये नेपाल से नहीं लगती है बाकी जो है स्रावस्ति की लखीमपूर्खीरी की और बर्लामपूर की सीमा लगती है लेकिन जो है कुशी नगर की सीमा नहीं लगती है जनजातियों से जोड़ावा कुशन है कि जो है निम्रखी में से कौन सा युगम सही सुमिलित है जैसे भोटिया बारा बंकी में ठीक है बुकसा बिजनोर में राजी जो है राजी कहा गोरकपुर में या थारू बादा मतलब इसे पुछ जागा है कि कौन से जनजाति कहा पर निवास करती है तो इसका एंसर हो जाएगा बी, बुक्सा जो है ये बिजनोर में निवास करती है, तो बासे बुक्सा है और बासे बिजनोर है, तो आप इसको याद रखेगा और ये कुशन रिपीट हुआ है, तीन चार बार हुआ है, ठीक है तो इसका एंसर हो जाएगा गिस जिले की सीमा को असपर्स नहीं करती है सीता पूछ सिमा को या कुछनपर की सीमा उतरप्देश М कौछनपर की सीमा उत alors नहीं है आगे आते हैं निम्निकी कत्रों में से कौन सा एक सही नहीं है कुछन पुछा रहा है इसमें कौन सा सही नहीं है पहला है उत्तरपदेश में कुछ नगरों नहीं नगर निगम की हैसियत प्राप्त कर ली है बिल्कुल सही नगरों में एक निगम की हैसियत रानितिक काड़ो जो है पर दी जाती है बिल्कुल गलत है रानितिक काड़ों से कोई मतलब नहीं है यह सोसासन की अधार पर दिया जाता है कुछ सिधान था जिनके अधार पर नगन निगम का सिजन किया गया बिल्कुल सही, उत्रपदेव नगन निगमों के लिए एक अलग कारून है, यह भी बिल्कुल सही, इसका एंसर हो जाएगा आपका भी, कि यहां कुशन क्या पूछा गया है, इसमें से कौन सही नहीं है, तो बबर सेर सफारी उत्रपदेश के इटावा में अस्थापित किया गया था, तो इसका जो एंसर है, वो हो जाएगा आपका क्या, इसका एंसर हो जाएगा आपका, बी, इटावा, नेश्ट है आपका, लेजर टेकनोर्जी पार्क कहां अवस्थित है, तो उत्रपदेश में जो लेजर टेकनोर्जी पार्क है, वो कहां अस्थापित किया गया है, तो यह उन्नाओ में अस्थापित किया गया है, लखनओ के बगल उन्नाओ जिला है, यही पर इसको अस्थापित किया गया है, यह भी आपको या रखना है, यह बहुत ही मात्मूर है, नेक्स है आपका उत्तर परदेश में कौन सा सहर निर्यात विकास केंद्र नहीं है मतलब कहा से निर्यात के लिए विकास नहीं किया गया है वो पूछा जा रहा है एक्जान में ठीक है तो इसका है इलहाबाद इलहाबाद में नहीं है वाकि मेरट में आगना में और खुर्जा में जो है ये निर्यात विकास केंद्र के अस्थापना की गई है तो इसका जो एंसर है वो याद रखना B है इसका पारवती अरगा, रामसर अस्थन निम्निफी में इसे कोन से या कथन सही है यह कुशन पुछा गया है, तो यह लगना यह एला उफसन है या उत्तर प्रदेश की गोंड़ा जीले में इस्तित है ये बिल्कुल सही है या एक पच्छी या ब्यारण है ये भी बिल्कुल सही audit, इसका answer हो जाएगा आपका C, एक और दो दुनों सही है नेक्स आपका उत्तर प्रदेश में आलू निर्याज जोन इस्तित है तो उत्तर प्रदेश में आलू निर्याज जोन कहां बनाया गया है तो यह इसका जो एंसर है वो हो जाएगा आगरा आगरा में ही आलू निर्याज जोन के अस्थाफना की गई है यह भी कुशन जाम में प मुखमंत्रियों से जोले हुए कुशन भी पूलिटिकल यूपी स्पेसल के पूछे जाते हैं। नेश्ट आपका निम लिखने में से कौन उत्तर प्रदेश की पर्थम महिला मुखमंत्री थी। तो उत्तर प्रदेश की पहली महिला मुखमंत्री कौन थी। तो यादखना यह है आपका सुचेता किर्पलानी यह पहली मुखमंत्री थी उत्तर प्रदेश की और सरोजी नाइडू पहली राजबाल थी उत्तर प्रदेश की प्याग को यादखना है नेक्स्ट है आपका उत्तर प्रदेश में बुक्सा जंजाती कहा रहती है तो उत्तर प्रदेश में जो बुक्सा जंजाती पाई जाती है वो बिजनोर में पाई जाती है यह कुशन रिपीट भी हुआ थे दुबारा कुशन आ गया है तो इसको याद खना यह बिजनोर में है नेक्स्ट है आपका निम्खी में से कौन सी जन जाती जो है अंसूची जन जाती उत्तर प्रदेश के वरार्थी जिले में नहीं पाय जाती है तो उत्तर प्रदेश के वरार्थी जिले में कौन जन जाती नहीं पाय जाती है सहरिया जन जाती कहां पाय जाती है तो यह आपका ये पाई जाती है आपका ये ललितपूर जीले में पाई जाती है तो याद रखना वरार्सी में जीले में चेरो खरवार और गौर पाई जाते हैं लेकिन सहरिया जंजाती नहीं पाई जाती है नेकिश्ट कुशन है आपका उत्तरप्रदेश की कौन सी निम्रिखित जन जाती दीपाव अली को सोक के रूप पे मनाती हैं नेकिश्ट आपका नेमक्री कथ्रोंक पर विचार कीजिए पहला है आपका भोजपरी पूर्विव उत्तरप्रदेश की एक लोगभासा है और दूसरा कथन है पूर्वी उत्तर प्रदेश के लोग अन्य भासाओं में आसहज होते हैं लेकिन ऐसा नहीं है अन्य भासाओं को भी बोल लेते हैं आसहज मैसूस नहीं करते हैं तो इसका एंसर जो A होगा लेकिन R नहीं होगा अर्था तो इसका एंसर हो जाएगा C A सही है लेकिन R गलत है तो इसका एंसर हो जाएगा आपका A और उत्रप्रदेश के जो पूर्वी छेतर है वहाँ पर भोजबुरी भासा बोली जाती है ठीक है नेक्स्ट है आपका आलहा एक लोग प्रिये संगीत किस छेतर का है तो आलहा उदल की कहानी है ये जूरी हुई है हमारे इतिहास में बुंदेल खंड छेतर से तो इसका एंसर हो जाएगा आपका B तो बुंदेल खंड छेतर में आलहा उदल की कहानी बहुत लोग प्रिये है जो बीर रस्किया मात्यम से गई जाती है नेच्ट है आपका धोला लोग गीत लोग परिय किस चेत में है तो जो धोला लोग परिय गीत है यह आगरा और मेरट किस चेत में बहुत लोग परिय है तो इसका एंसर हो जाएगा आपका A नेश्ट है आपका उत्तर प्रदेश की बिसिष्ट नित्त सैली कौन सी है तो उत्तर प्रदेश की जो बिसिष्ट नित्त सैली है वो है आपका कथक अर्थात कथक जो है उत्तर प्रदेश का एक जो है जो सास्त्रिय नित्त है कथन को अगर हम देखते हैं कथन और कारण को बताना है जिसे इसमें कोशन है आपका जो है कथन कारण को अगर देखते हैं तो पहला है आपका जो है यहां लोग गीत पूछा गया है दूसरा है गायड का आउसर यह कोशन पूछा गया कि कब यह गाया जाता है जो है मौसमी गीत है ये भी है जब धान लगा जाता है तब कजरी गीत घाय जाता है पूल भी उत्तर प्रदेश में जो रसिया निते है यह आपका ब्रज का लोग पी यह निते है ठीक है अगझ मतुरा आगरा के पास और जो सोहर है यह आपका संसकार गीत है बच्चा पैदा होता है, तब सुहर का जो है, गाय जाता है, तो याद रखेना जो इसका जो एंसर है, वो हो जाएगा ए, और इस तरह की कुशन कल्चर से जो लोगे कुशन उत्तर पर दें, बहुत जादा पूचता है, ठीक है, नेश्टा है आपका, जा दिन जनम भयो का धर धरती धसी अड़ाई हाथ हो, जो एक गीत यहां लिखा गया है, एक किस के लिए कहा गया है, तो यह कहा गया है, आलहा के लिए कहा गया है, जब आलहा का जनम हुआ था, तो धरती अड़ाई हाथ धस गई थी, और यह एक बीर जो है, रस की रूपे बताया जाता है, तो इस देवी का जनम हुआ था ये भी कुशन पूछा गया तो इसका एंसर हो जाएगा आपका D नेश्टा आपका नियुक्त में से कौन सा कथन सुमेलित नहीं है कौन सा सुमेलित नहीं है ये पूछा गया है पहला उत्तर प्रदेश का सबसे पुराना बिस्विद्याले इसकी अस्थापना 1887 में की गई थी नोचंडी मेला ये मेरट में भी लगता है बिल्कुल सही है भारत कला भाउन ये वरारसी बियेच्चू में है बिल्कुल सही है जो है चोरसिया नित ये गोरकपुर में नहीं होता है तो इसका एंसर हो जाएगा आपका डी ये क्योंकि हस्था मेरित नहीं है ये पूछा जा रहा है ये बुंदेल खंड का छेत्र होगा ठीक है नेश्ट है आपका जो है हावट रिसले 1901 के अनुसार उत्तरप्रदेश निवास छेत्र है किसका तो उत्तरप्रदेश में किस परजात की लोग निवास करते हैं और दर्बियन लोग निवास करते हैं तो इसका एंसर हो जाएगा आपका बी ठीक है नेश्ट है आपका उत्तरप्रदेश में जैन और बौध दोनों धर्मों का परसिद्ध तीर्थ कौन सा है यह आपका कौसाम भी यह आपका प्रियागराज के परच्छी में कौसाम भी है और यह वस्थ की राजधानी थी 16 महाजनपद में और यह बौध और जैन दोनों का है यह कूशन जैन में कूशन में दो-तीन बार रिपीट हो चुका है ठीक है नेश्ट है आपका आपका निमर्ट निकित में से कॉन सा सही सुमिर्थ नहीं है यहı तो सही जहां सी उद्दोगिक केंदर है, नहीं. मुराधा-बाद पीतल उद्दोग केंदर है, इसका यह एंसे हो जाएगा आपका सी. ठीक है? उजये उद्दोगिक केंदर नहीं है. नेश्टापकान निम्रिकी में से कौन सा एक सही सुमिल्त नहीं है. यहां भी देखिए बार-बार पुछारा कौन सही सुमिलत नहीं है तो पहला है देवा यह जो है आपका वरार्सी में मेरा लगता है बिल्कुल सही है आलह महोबा बिल्कुल सही है कर्मा मतुरा यह गलत है कर्मा पूर्वी उत्तरप्रदेश का है और कजरी में भी कथ बिल्कुल जाही है तो इसका aso हो जाएगा का सी मैं इसका उत्ता पर्देश के पर्मुख लोगनित एक कुशं कब से कम 44 बर रिपीट हो चुका है तो चरकुला कर्मा और पांडो यह जो है उत्तर प्रदेश के पर्मोख लोगनितने हैं तो इसका answer हो जाएगा आपका B नेश्टाप का उत्तर प्रदेश के निवर्देश मेंसे किस यतियासिक मेले में हिंदू और मुसलमान दोन आते हैं ऐसा कौन सा मेला होए उत्तर प्रदेश में जहां हिंदू मुसल्मान दोनों आते हैं तो नोचंदी का मेला जो है याद रखना ये मेरठ में लगता है पर यहां पे हिंदू मुसल्मान दोनों का मेला लगता है तो इसका जो एंसर है वो हो जाएगा ए नेश्टाप का निम्रक जो है जल बिहार का मेला बुन्देल खंड में बिल्कुल सही है दुसरा है बटकेस्वर मेला ये पच्मे अंचन में लगता है बिल्कुल सही है बल देव जो है छट का मेला ये पुर्वा अंचन में लगता है ति ये गलत हो जाएगा इसका जो answer हो जाएगा C ठीक है यह आप कहा लगता है? बुन्देल खंड में लगता है ने इसको सूची को सुमिलित करना है ठीक है? पहला जो है आपका अगर देखा जाए मेला है, यहाँ पर मेला दिया यहाँ पर जन्पद दिया है 21 मेला में कौन सा लगता है ठीक है? तो सबसे पहला अगर हम बात करें तो पहला है आपका देवा, देवी पार्टन मेला यह कहां लगता है तो देवी पार्टन मेला बर्रामपुर में लगता है काम पील मेला कहां लगता है काम पील मेला जो है यह फरुखा बाद में लगता है, बटेस्वर मेला कहां लगता है, तो यह आगरा में लगता है, और ददरी मेला बलिया में लगता है, तो इसका एंसर हो जाएगा आपका C, निशकुशन है, सूची एक को सूची दो से सुमिल्ट करना है, पहला है घटना अर्थात मेला पूछा गया और स् घुटरा सुलर्थ में और इसका आंसर जो है वह तर जो हो जाएगा ये नशे आपके नीश्चों को सब्सातर नहीं है यह सथान है ये कूछ्छट मैं से सही नहीं है जिले हैं पहला है बटेस्वर कहां पर है बटेस्वर जो है यह कहां पर है तो यह आपका यह आगरा में बिल्कुल सही है देवा सरीफ यह बारा बंकी में जोनपुर में नहीं है तो इसका कट हो जाएगा इसका एंस हो जाएगा बी पकिस जो है सकिसा जो है फरुखबाद में यहां 100 का स्तम में मिला है और विदूर कानपूर में है यह भी बिल्कुल सही है तो इसका एंस हो जाएगा अभी यह 50 कोशन आपको मैंने बताया है इसके पहले एक वीडियो 50 कोशन को मैंने और डाला था प्रिवेस की टोटल 100 कोशन है तो 100 में आप देखेगा एक जाम में कम स से कम यहां से 30 कोशन आपको रिपीटेड मिलेंगे बिल्कुल रिपीटेड मिलेंगे तो इसलिए इस कोशन को बहुत अच्छे से देखना कहीं कोई डाउट होता है कम करके पूछेगा उसका जवाब आपको दिया जाएगा ओके थैंक्यू